नमस्कार दोस्तों, bihar vidhan parisad sachivalaya की तरफ से एक बहुत ही शानदार भर्ती यहाँ पे निकल के आई हुई है। अगर आप जो है सिर्फ 10वीं 12वीं पास हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा मौका है। अभी जो है आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आज से यानी कि 18 तारीख से आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन है उसको यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। तो अगर आप जो है इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप लोगों को फॉर्म भरना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को जो है फॉर्म भरकर यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे जो आप लोग का पद रहने वाला है दोस्तों वो आप लोग का स्टेनोग्राफर यानी कि जो यहाँ पे आशुलिपिक होते हैं उनका पद होने वाला है। डाटा एंट्री ऑपरेटर का आप लोग यहाँ पे पद रहने वाला है। उसी के साथ साथ आप लोग का कार्यालय परिचारी, जिसमें कि आप लोग का दरबान, सफाई कर्मी और जो आप लोग यहाँ पे रात्रि प्रहरी होते हैं, इनका जो आप लोग का vacancy है वहाँ पे निकल के आया हुआ है। और इन सभी पद के लिए आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो आज मैं आप लोग यहाँ पे बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप लोगों को फॉर्म फिल करना है। पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को जो है फॉर्म फिल करके दिखाने वाला हूँ। जो भी 10वीं 12वीं पास छात्र हैं उनके लिए बहुत ही शानदार मौका है, जरूर जो है आप लोग ये फॉर्म भरिए। चलिए मैं आप लोग वहाँ पे दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप लोगों को फॉर्म भरना है। लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आप लोग को एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको वहाँ पे जानकारी मिल पाएगा और हम आपके लिए इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए हम आप लोग वहाँ पे दिखाते हैं कि bihar vidhan parisad sachivalaya का जो फॉर्म है वो किस तरीके से आप लोग को भरना है, किस तरीके से आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई करना है।
तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या है, आपको सीधे अपने गूगल में जाना है। गूगल में जाकर आप लोग को लिखना है YTDC। यहाँ पे जो आप लोग को YTDC दिख रहा है ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे आना है। फिर आप लोग को नीचे आना है, यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे डायरेक्टली आप जो है विधान परिषद लिखकर जो है सर्च कर सकते हैं। नहीं तो आप नीचे आइएगा, लेटेस्ट अपडेट और यहाँ पे लेटेस्ट जॉब का ऑप्शन है, यहाँ पे देखने को मिलेगा bihar vidhan parisad sachivalaya vacancy 2024, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से पोस्ट आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा, आप लोग को नीचे आना है। मैंने जो है पूरा जानकारी यहाँ पे दे रखा है कब से कब तक आवेदन होने वाला है। तो आवेदन आज से आप लोग यहाँ पे शुरू हो चुका है और 27 तारीख तक आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है। उसके बाद आप नीचे कीजिएगा कितना कितना आप लोग का एप्लीकेशन फी है। जैसे कि जनरल और अदर के लिए आप लोग का तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फी है, S C S T physically handicap के लिए जो है आप लोग का डेढ़ सौ रुपया है, फीमेल के लिए भी डेढ़ सौ रुपया आप लोग यहाँ पे रखा गया है। कौन कौन सा पोस्ट रहने वाला है, कितना कितना पोस्ट रहने वाला है, उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है। आप चाहें तो इसको देख सकते हैं। आप लोग नीचे आइएगा, सबसे नीचे आपको आना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट लिंक्स का यहाँ पे ऑप्शन है और यहाँ पे देख पाओगे आप लोग को जो है चेक ऑफिशियल नोटिफिकेशन का ऑप्शन है और फॉर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक यहाँ पे दिया गया है। क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा, कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दो एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लोग वहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार चौबीस और तीन दो हज़ार चौबीस। तो यहाँ पे दो अलग अलग बहाली है। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए जो आप लोग का एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार चौबीस है उसका यहाँ पे लिंक मिलेगा, क्लिक पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग का जो एडवर्टाइजमेंट है वहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा। इसमें कौन कौन सा पोस्ट है वो आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे तीन दो हज़ार चौबीस भी आप लोग वहाँ पे देखने को मिलेगा, इसमें कौन कौन सा पोस्ट है वो आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो है इस नोटिस को हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो है विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार चौबीस मैंने यहाँ पे ओपन किया है। इसमें जो है तीन पद आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का पद है, फिर डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद है, फिर स्टेनोग्राफर का आप लोग का जो पद है वो यहाँ पे रहने वाला है। तो ये आप देख लीजिए विज्ञापन संख्या दो दो में है। तीन 2024 में कौन कौन सा पद है तो क्लिक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए तीन 2024 भी आप लोग यहाँ पे ओपन हो चुका है। इसमें जो पद आप लोग का रखा गया है वो कार्यालय परिचारी का पद है, जिसमें कि रात्रि प्रहरी, कार्यालय परिचारी दरबान का पद रखा गया है, कार्यालय परिचारी सफाई कर्मी, यानी कि इसमें भी तीन पद है, रात्रि प्रहरी का, उसके बाद यहाँ पे जो है दरबान का और सफाई कर्मी, ये तीन पद यहाँ पे रहने वाला है। तो जिसके लिए भी आपको अप्लाई करना है उस हिसाब से आप लोग को जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है उसको यहाँ पे चूज करना है। मान लीजिए कि हमको जो है यहाँ पे जो दरबान वाला यहाँ पे बहाली है या फिर जो सफाई कर्मी या फिर रात्रि प्रहरी है उसके लिए अप्लाई करना है, तो एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन जो यहाँ पे रहेगा इस पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन होगा। फिर यहाँ पे जो है न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, क्लिक पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए तीनों पोस्ट आप लोग यहाँ पे देखने को मिल रहा है, किसके लिए आप लोग यहाँ पे अप्लाई करना है। तो मान लीजिए दरबान के लिए हमको यहाँ पे अप्लाई करना है तो इस पे जो है क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से आप लोग का पोस्ट ओपन हो जाएगा। अब इसमें जो है आप लोग को अपना रजिस्ट्रेशन करना है। सबसे पहले कैंडिडेट का नेम यानी कि अपना फुल नेम डालना है, दोबारा कंफर्म करना है, फादर्स नेम यहाँ पे डालना है, मदर्स नेम यहाँ पे डालना है। फिर डेमोसाइल आप बिहार के निवासी हैं तो यस कीजिएगा, अगर नहीं है तो नो कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे यस करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी आपको बताना है, general, E W S, B C, B C जो भी रहेगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। मेरा जो है अनरिजर्वेड है यानी कि जनरल है तो you are यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे जेंडर आप लोग को मेल फीमेल सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे फीमेल डालता हूँ, जिनका मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ वो फीमेल है तो यहाँ पे फीमेल डालेंगे। फिर यहाँ पे जो है फिजिकली हैंडीकेप यानी अगर आप विकलांग है तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप नो कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को बताना है कि are you a government employ, यानी कि अगर आप गवर्नमेंट इंप्लॉय हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। एक्स सर्विसमैन है तो यहाँ पे यस कीजिएगा, नहीं तो नो कीजिएगा। फ्रीडम फाइटर के कोई लगते हैं यानी कि नाती पोते हैं तो यहाँ पे यस कीजिएगा या फिर नो कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को जो है अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। जो भी आप लोग का मैट्रिक के सर्टिफिकेट पे डेट ऑफ बर्थ है वो आप लोग यहाँ पे डालना है। तो जो भी आप लोग का डेट ऑफ बर्थ है वो आप लोग यहाँ पे जो है डाल दीजिएगा। मैं यहाँ पे जो कुछ भी आप लोग को दिखाने के लिए डाल दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे जो है अपना मोबाइल नंबर डालना है, कंफर्म करना है, दोबारा मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालना है, दोबारा कंफर्म करना है ईमेल आईडी। उसके बाद यहाँ पे working knowledge in Hindi English यानी कि हिंदी इंग्लिश आपको आता है, आता है तो यस कीजिएगा, नहीं आता है तो नो कीजिएगा। मुझे आता है तो यस करेंगे। फिर यहाँ पे आप लोग को पूछा जा रहा है कि क्या आपको जो है साइकिल चलाना आता है, तो आता है तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो कीजिएगा। हमको आता है तो यस करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप लोग का पूछा जा रहा है दोस्तों कि जो भी आप लोग का टेक्निकल क्वालिफिकेशन है या फिर जो आप लोग का क्वालिफिकेशन है वो एडवर्टाइजमेंट जारी होने से पहले आप लोग यहाँ पे जो है पूरा हो चुका है। अगर हो चुका है तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो कीजिएगा। हो चुका है यहाँ पे यस कर दीजिएगा, कुछ भी नहीं करना है। फिर यहाँ पे आपको जो है टिक करना है और सबमिट पे आपको जो है क्लिक कर देना है। मैं इसको फिल करता हूँ, सबमिट करके आपको दिखाता हूँ। तो अब जैसे आप यहाँ पे सबमिट कीजिएगा कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, यहाँ पे पासवर्ड मिल जाएगा। इसको आप लोग यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करके प्रिंट कर लेना है। नीचे आप लोग का शो कर देगा कि आप लोग को कितना फी यहाँ पे पे करना है। तो तीन सौ रुपये हमको पे करना है, तो तीन सौ यहाँ पे शो कर रहा है। अब आप लोग को जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब आप लोग यहाँ पे जो पर्सनल डिटेल है वो आप लोग यहाँ पे डालना है। सबसे पहले जो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि अभी जहाँ पे आप रह रहे हैं उसका एड्रेस आप लोग को डालना है। तो यहाँ पे एड्रेस लाइन वन में जो है अपना यहाँ पे गाँव या फिर टोला का जो नाम रहेगा वो लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिएगा। मान लीजिए मैं बिहार से हूँ तो बिहार सेलेक्ट करेंगे। फिर कंट्री में इंडिया रहने देना है। फिर यहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी जिला आप लोग का पड़ता है वो जिला अपना सेलेक्ट कीजिएगा। पिन कोड अपना यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है परमानेंट एड्रेस यानी कि आप लोग का जो परमानेंट एड्रेस है वो क्या है वो आप लोग को यहाँ पे बताना है। अगर दोनों सेम है तो यहाँ पे टिक कीजिएगा, ऑटोमेटिक सेम हो जाएगा। फिर आप लोग को नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे जो है कैंडिडेट का पर्सनल डिटेल यहाँ पे पूछा जा रहा है।
सबसे पहले मार्शियल स्टेटस, यानी कि आप मैरिड हैं अनमेरिड हैं, वो आप लोग यहाँ पे बताना है। मान लीजिए आप अनमेरिड हो तो अनमेरिड यहाँ पे डालेंगे। फिर यहाँ पे फोटो आइडेंटिटी प्रूफ यहाँ पे आप लोग को बताना है, तो यहाँ पे जो है आप लोग आधार कार्ड लगा सकते हैं, आधार कार्ड यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा, अपना आधार नंबर डालिएगा। फिर यहाँ पे जो है कोई आप लोग को मार्क्स यहाँ पे बताना है, मान लीजिए कहीं पे तिल है, कहीं पे कोई निशान है कटा हुआ, तो वो आप लोग यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे जो है एडिशनल डिटेल, यहाँ पे आप लोग को बताना है कि क्या आपके अगेंस्ट जो है कोई भी क्रिमिनल केस यहाँ पे हुआ है, अगर हुआ है तो यस कीजिएगा, अगर नहीं है तो नहीं कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को बताना है कि क्या आपके ऊपर जो है कभी भी यहाँ पे जो है एफआईआर दर्ज हुआ है, अगर हुआ है तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। मैं जो है इसको फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे आप फिल करके नेक्स्ट कीजिएगा, यहाँ पे जो मैट्रिक का आप लोग का डिटेल है, सबसे पहले स्कूल का नाम आप लोग को यहाँ पे लिखना है, फिर बोर्ड बताना है। मान लीजिए आप बिहार बोर्ड से पास किए हैं तो बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को ईयर बताना है कब आप यहाँ पे टेंथ पास किए हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे जो है दो हज़ार सत्रह में किया है तो सत्रह यहाँ पे डाल देंगे। फिर यहाँ पे जो है आप लोग को स्कीम ऑफ मार्किंग, यानी कि आप लोग का सीजीपीए था, परसेंटेज था, वो आप लोग को बताना है। मेरा परसेंटेज है तो परसेंटेज यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कितना नंबर आप लोग का आया हुआ है, तो मान लीजिए तीन सौ पैंसठ नंबर यहाँ पे आया हुआ है तो तीन सौ पैंसठ यहाँ पे डाल देंगे। फिर यहाँ पे मैक्सिमम कितना नंबर का था तो पाँच सौ नंबर का मेरा एग्जाम था तो पाँच सौ यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे डिवीजन आप लोग को बताना है तो फर्स्ट डिवीजन यहाँ पे आपको डाल देना है। फिर नेक्स्ट पे जो आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से एजुकेशन डिटेल आप लोग को यहाँ पे डालना है। अब जैसे ही आप लोग जो है अपना एजुकेशन डिटेल डाल लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे जो है नेक्स्ट आप लोग का डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। डॉक्यूमेंट में क्या क्या आप लोग को अपलोड करना है वो आप देखिए। तो सबसे पहले जो यहाँ पे अपना फोटो अपलोड करना है, फोटो जो आप लोग का रहेगा वो 50 से लेकर 100 केबी के बीच में रहेगा और जो आप लोग का फोटो रहेगा वो जेपीजी या फिर जेपीईजी फॉर्मेट में आप लोग यहाँ पे रहेगा। तो आप लोग को फोटो सबसे पहले जो है यहाँ पे लेना है। अगर आपका फोटो का साइज जो है पचास से सौ केबी के बीच में है तब यहाँ पे अपलोड कीजिएगा, अगर नहीं है तो आपको करना क्या है, वापस से जो है आप लोग को वाई जो वेबसाइट है इस वेबसाइट पे आप लोग को यहाँ पे आना है। वापस से जो है आप लोग को वाई वेबसाइट पे आना है। ऊपर में जो है इंपॉर्टेंट टूल्स का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का वेबसाइट यहाँ पे ओपन होगा और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आप लोग को देखने को मिलेगा कंप्रेस इमेज, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना फोटो जो है आप लोग अपलोड कीजिएगा और यहाँ से जो है आप लोग का साइज कम हो जाएगा और पचास से सौ केबी के बीच में करके जो है यहाँ पे आप लोग को अपलोड कर देना है। फिर यहाँ पे हिंदी सिग्नेचर आप लोग को अपलोड करना है, दस से बीस केबी के बीच में रहेगा। मान लीजिए मैं आप लोग को जो है एक फोटो यहाँ पे कंप्रेस करके दिखाता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे जो कोई भी फोटो हम यहाँ पे जो है अपलोड करते हैं आपको दिखाने के लिए, एक जो फोटो है हम यहाँ पे अपलोड कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो है एक फोटो यहाँ पे अपलोड कर दिया है। मान लीजिए ये सिग्नेचर है, आपको कितना केबी में करना है, दस से बीस केबी के बीच में। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो यहाँ पे अभी फिलहाल आप लोग का फोटो कंप्रेस हुआ है वो सात परसेंट हुआ है। तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे आप लोग यहाँ पे शो कर देगा। देखिए एक सौ पच्चीस से एक सौ पच्चीस में है। अब यहाँ पे जो क्वालिटी है इसको हम यहाँ पे कम करेंगे, नीचे करते जाइएगा तो यहाँ पे जो आप लोग का केबी है देखिए अड़तीस अभी भी शो कर रहा है। तो और यहाँ पे जो है कम करेंगे और कम करने के बाद यहाँ पे देखिए अट्ठाईस आ गया, और कम करना है हमको बीस से नीचे ले जाना है तो और कम करेंगे। और यहाँ पे देखिए तेईस आ गया, और कम करना है तो और यहाँ पे कम करेंगे। मान लीजिए यहाँ पे जो है नौ कर देंगे, मान लीजिए नौ यहाँ पे करेंगे नौ करने के बाद यहाँ पे देखते हैं कितना आया हुआ है। तो इस तरीके से कम करके आप लोग को अप्लाई पे क्लिक करना है और उसके बाद जो है इसको डाउनलोड करके जो है यहाँ पे अपलोड आपको कर देना है। तो इस तरीके से आप लोग को जो है अपना हिंदी और इंग्लिश दोनों का सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करके आप लोग को यहाँ पे पेमेंट करना है। जो भी पेमेंट आप लोग को यहाँ पे लग रहा है, मान लीजिए मेरा तीन सौ लगेगा तो तीन सौ यहाँ पे पेमेंट करेंगे। उसके बाद जो है फाइनल सबमिट आप लोग वहाँ पे कर देना है और आप लोग का जो प्रिंट है वहाँ पे निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग को जो फॉर्म है उसको वहाँ पे फिल करना है। पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने आप लोग को वहाँ पे दिखा दिया है कि किस तरीके से आप लोग को फॉर्म भरना है और हर एक जानकारी मैंने आप लोग को वहाँ पे दे दिया है। लगभग इसी तरीके से हर एक फॉर्म जो है आप लोग वहाँ पे फिल होगा, मैंने आप लोग वहाँ पे दिखा दिया है।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों, मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है कि किस तरीके से आप लोगों को फॉर्म भरना है, किस तरीके से आप लोग को Online Apply करना है, सब कुछ मैंने आप लोग को जो डिटेल में दिखा दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।